चलें, इस लेक्चर में हम जो चीज़ देखने वाले हैं वो है one way ANOVA. One way ANOVA कब यूज़ होता है? जब हम मोर देन थ्री मीन्स को कंपेयर कर रहे होते हैं, तीन या तीन से ज़्यादा, यानी कि दो से ज़्यादा मीन्स को जब हम कंपेयर करते हैं तो हम anova को यूज़ करते हैं, analysis of variance. Analysis of variance एक टेस्ट है जो वेरिएंस की बेस पे मीन्स को कंपेयर करता है, यानी कि मीन्स के analysis of variance क्या करता है, मल्टीपल मीन्स को वेरिएंस की बेस पे कंपेयर करता है। लेट्स सी, इसकी एग्जांपल पहले देखते हैं, फिर हम आगे मूव करते हैं। स्क्रीन आपके सामने शेयर हो रही है, यहाँ पे हम देखते हैं कि anova किस तरीके से काम करता है। anova को हम बोलते हैं analysis of variance, यानी कि anova analysis of variance, ठीक है जी। अब इसको अप्लाई करने के लिए आपको साइपाई स्टैट्स के अंदर काम करना पड़ता है और इसके तीन टाइप्स हैं, one way ANOVA, two way ANOVA and then आपके पास repeated measure of ANOVA. So लेकिन हम one way anova से स्टार्ट करते हैं, one dash one way ANOVA. इसका मतलब ये है कि जब आपने तीन या तीन से ज़्यादा चीज़ों को कंपेयर करना है तब आप इसका इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आप करते हैं जी import scipy dot stats as stats. मैं यहाँ पे स्टैट्स को इंपोर्ट कर लेता हूँ। मैं अब क्या करूँगा, यहाँ पे तीन किस्म के सैंपल डेटा बनाऊँगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल पहला ग्रुप है ए इज़ इक्वल टू, मैं कोई भी यहाँ पे सैंपल बना सकता हूँ, ये वाला मेरे पास आ गया। बी इज़ इक्वल टू, यहाँ पे ये मेरे पास बी का सैंपल आ जाएगा, anything. C is equal to, यहाँ पे ये मेरे पास सी का सैंपल आ जाता है, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। सो, अगर मैं इनमें कोई फ़र्क करना चाहूँ तो मैं यहाँ पे बारह, तेरह, पंद्रह कर देता हूँ, जस्ट टू सी के हमारे पास जो फ़र्क है वो आए सही, ठीक है। So something like this. So, uh, यहाँ पे बाईस, तेईस, चौबीस। तो अब आपके सामने तीनों में फ़र्क नज़र आ रहा है। ए ग्रुप छोटा है, बी उससे बड़ा है, सी जो है उससे भी बड़ा है। अब इन तीनों में हमने फ़र्क देखना है कि तीन मीन्स में कोई कंपैरिजन हो सकता है या नहीं हो सकता। लेट्स सी, हम यहाँ पे परफॉर्म करते हैं one way ANOVA analysis of variance, ठीक है। और उसको परफॉर्म करने के लिए हमारे पास ऑब्वियसली स्टैट्स के बाद एफ वन वे आ जाएगा और यहाँ पे ए बी सी आ जाएगा। अगर आप गौर करें, मैं यहाँ पे एम स्टैट्स डॉट एफ, यहाँ पे देखें ये वन वे पड़ा हुआ है, इसका मतलब ये है कि one way anova यहाँ पे मौजूद है। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पे एफ अंडरस्कोर टू वे लिखता हूँ, यहाँ पे वो मौजूद नहीं है। So for one way ANOVA we can use SciPy की लाइब्रेरी और वही हम यूज़ कर रहे हैं। लेट्स सी, हमारे पास ये रिजल्ट्स आ जाते हैं, F statistic and P value आ जाएगी हमारे पास। अब हम क्या करते हैं, print the results base on If else condition, same वही फॉर्मूला जो हम यूज़ करते आए हैं, आसानी के लिए आपके लिए बेहतर होगा। सो हम इसे यूज़ करते हैं एंड यहाँ पे ये हमारे पास रिजल्ट आ रहा है। अगर आप गौर करें, हम यहाँ पे अब तीन वेर, अ, मीन्स को देख रहे हैं, यानी कि ए बी एंड सी। अब हम दो वाली बात नहीं करेंगे कि दो बराबर हैं, हम अब कहेंगे कि एच नॉट इसका ये है कि तीनों ही बराबर हैं। एच वन क्या है कि तीनों बराबर नहीं हैं। तो अगर हमारी पी की वैल्यू, यहाँ पे ये पी की वैल्यू है लेस देन 0.05 आती है, which becomes here is the case. अगर आप चेक करें तो ई की power minus thirteen, so means are not equal, तो हमने रिजेक्ट एच नॉट कर दिया, क्योंकि हमें देखने से भी पता चल रहा है कि तीनों के तीनों में फ़र्क मौजूद है। ये हमें तो पता चल गया कि यहाँ पे फ़र्क मौजूद है, लेकिन हम कैसे अंदाज़ा लगाएँगे कि कितना फ़र्क मौजूद है और कौन किससे कितना बड़ा है? उसके लिए हमें लगाना पड़ता है पोस्ट हॉक टेस्ट। ठीक है, सो वो हमारे आने वाले लेक्चर्स के अंदर हम देखेंगे कि पोस्ट हॉक टेस्ट क्या होता है और उसको हम कैसे अप्लाई करते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको क्लियर हो गया कि किस तरीके से हम मल्टीपल मीन कंपैरिजन को चेक करते हैं। हमारे पास ये तीन ग्रुप्स हैं, इन तीनों को हमने कंपेयर किया, ये one way anova हो गया और इसकी बेस पे हम अंदाज़ा लगाते हैं ए बी और सी में क्या फ़र्क आ रहा है। This is all about one way ANOVA. अब हम आने वाले लेक्चर्स के अंदर two way ANOVA, repeated measures of ANOVA और साथ में हम ये भी देखेंगे कि हमारे पास पोस्ट हॉक टेस्ट क्या होते हैं, यानी कि ये तीन में कौन किससे कितना बड़ा है। ये तो हमें पता चल गया कि ये तीन के तीन आपस में डिफरेंट है, लेकिन हमें ये नहीं पता कि ए बी से बड़ा है या बी सी से बड़ा है। हमें यही पता चला है कि तीनों में कोई एक दूसरे से बड़ा छोटा है। ठीक है, अब हमने ये पता लगाना है आगे कि कौन किससे कितना बड़ा है। That's what we are going to see in our upcoming lectures.